हे गाइस welcome और welcome back to my YouTube channel. तो गाइस आज की वीडियो में है 50 इंपॉर्टेंट उत्तराखंड जीके के प्रश्न, जो कि आपके पटवारी लेखपाल, फॉरेस्ट गार्ड और कनिष्ठ सहायक के एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और फ्रेंड्स ये ऐसे क्वेश्चन है जो कि आपके आत्मविश्वास को एक तरह से बढ़ा सकते हैं, क्योंकि ये एकदम बेसिक से क्वेश्चन है जो कि उत्तराखंड से पूछे जा सकते हैं और कई परीक्षाओं में ये रिपीट भी हो रखे हैं। ये आपका एक तरह से रिविजन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स सबसे पहले देख लेते हैं पहला प्रश्न, उत्तराखंड राज्य के नगर निगम का प्रमुख किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? राज्य सरकार द्वारा, राज्यपाल द्वारा, स्थानीय जनता द्वारा, सभासदों द्वारा। तो राइट आंसर इसका होगा स्थानीय जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से उत्तराखंड राज्य के किसी भी नगर निगम का प्रमुख घोषित किया जाता है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारे पास, उत्तरांचल राज्य में महिलाओं के लिए सभी श्रेणी की सेवाओं को, सेवाओं में कितने प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण का प्रावधान है? राइट आंसर इसका है तीस प्रतिशत महिलाओं को आरक्षण है उत्तराखंड में जितनी भी सेवाएँ होती हैं उनमें। ठीक है, जैसे कि आपको फॉर्म भरने में भी आपको जो भी लड़कियाँ हैं, फीमेल्स हैं, उनको थर्टी परसेंट का आरक्षण मिलता है। अब देखिए अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य के पहले पुलिस महानिदेशक कौन थे? उत्तराखंड के पहले डीआईजी पूछा है, तो राइट आंसर इसका क्या होगा? अशोक कांत सरन, जो कि उत्तराखंड के पहले पुलिस महानिदेशक थे। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, निम्न में से मुनाल किस राज्य का पक्षी है? देखिए हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड दोनों ही राज्यों का जो राज्य पक्षी है वो मुनाल है। तो राइट आंसर इसका क्या होगा? बी और सी। ठीक है, अब है नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तराखंड राज्य में नगर निगमों के मेयर का चुनाव कौन करता है? राइट आंसर इसका होगा प्रत्यक्ष रूप से जनता करती है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्न में से कौन उत्तराखंड का एक इतिहासकार नहीं है? तो हरिकृष्ण खूणी, बद्रीदत्त पांडे और शिव प्रसाद डबराल तीनों ही इतिहासकार हैं, लेकिन जो चंद्र सिंह गढ़वाली हैं वो इतिहासकार नहीं है। तो राइट आंसर क्या होगा? चंद्र सिंह गढ़वाली। वशिष्ठ गुफा पूछी है या फिर वशिष्ठ कुंड उत्तराखंड के किस शहर में स्थित है? राइट आंसर इसका क्या होगा? ये स्थित है टिहरी में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट्थ है, उत्तराखंड राज्य के गाँव में ग्राम प्रधान या फिर मुखिया की नियुक्ति की प्रणाली किसके द्वारा शुरू की गई? तो आपने चंद वंश पढ़ा होगा, तो चंदों द्वारा ही यह प्रणाली शुरू की गई थी। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन, कुमाऊं में भूमि निर्धारण प्रणाली किसके द्वारा शुरू की गई? तो राइट आंसर क्या है इसका? चंदों द्वारा। चंदों द्वारा ही भूमि निर्धारण प्रणाली भी उत्तराखंड में शुरू की गई थी। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, कुमाऊं में भूमि निर्धारण प्रणाली किसके द्वारा शुरू की गई? तो फ्रेंड्स ये तो नाइन्थ ही क्वेश्चन है। अब नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेंथ, गैरसैंण में राज्य के दूसरे विधानसभा भवन का औपचारिक शिलान्यास कब किया गया था? तो राइट आंसर आपका होगा 14 जनवरी 2013 में गैरसैंण में राज्य के दूसरे विधानसभा भवन का औपचारिक शिलान्यास हुआ था। और देखिए गैरसैंण जो है आपके उत्तराखंड की एक दूसरी राजधानी है, क्योंकि जो देहरादून है वो उत्तराखंड की अस्थायी राजधानी है, तो दूसरी एक जो राजधानी है वो है गैरसैंण। और गैरसैंण किस ज़िले में पड़ता है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो चमोली में गैरसैंण पड़ता है। अब देखिए नेक्स्ट है, नंदा देवी पर्वत चोटी की ऊंचाई कितनी है? ये क्वेश्चन आपसे पुलिस कांस्टेबल एग्ज़ाम में भी पूछा गया था। राइट आंसर इसका है 7817 मीटर इसकी ऊंचाई है। उत्तराखंड के केदारनाथ में जल आपदा कब आई थी? तो जून 2013 में यह आपदा आई थी। ठीक है, अब है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, काली और गोरी नदियों का संगम कहाँ पर हुआ है? ये हुआ है पिथौरागढ़ के जौलजीबी में। यहाँ पर जौलजीबी का मेला भी लगता है। नेक्स्ट है नचिकेता ताल उत्तराखंड के किस ज़िले में स्थित है? तो नचिकेता ताल जो है वो उत्तराखंड के सबसे उत्तरी ज़िले में उत्तरकाशी में स्थित है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, निम्नलिखित में से किस झील की आकृति अश्वखुर घोड़े के पैर के समान होती है? राइट आंसर आपका होगा सात ताल की आकृति। और खुरपा ताल की जो आकृति है वो किसी जानवर के पैर के समान है। ठीक है, और जो भीम ताल है आपका वो नैनीताल यानी कि कुमाऊं मंडल का जो है सबसे बड़ा ताल है। सबसे बड़ा ताल कौन सा है? भीम ताल। और गढ़वाल का कौन सा है? सहस्त्र ताल। नेक्स्ट है, रुद्रप्रयाग में अलकनंदा से किसका संगम होता है? तो रुद्रप्रयाग जो कि पंच प्रयागों में से एक प्रयाग है, यहाँ पर अलकनंदा के साथ मंदाकिनी नदी का संगम होता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है सेवनटीन, निम्नलिखित में से उत्तराखंड राज्य की सबसे लंबी नदी कौन सी है? राइट आंसर इसमें होगा काली नदी। काली नदी उत्तराखंड की सबसे लंबी नदी है। तिलाड़ी कांड का संबंध किससे है? देखिए तिलाड़ी कांड जो था वो वन अधिकारों से इसका संबंध था। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, महात्मा गांधी जी ने उत्तराखंड राज्य के किस स्थान को भारत का स्विट्जरलैंड कहा था? तो भारत का स्विट्जरलैंड कहा था कौसानी को। ठीक है, कौसानी कहाँ है? बागेश्वर में है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, नैनीताल की खोज निम्न में से किस ब्रिटिश यात्री ने की थी? राइट आंसर इसका होगा पी बैरन ने। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, उत्तराखंड में किस प्रकार के रेशम का उत्पादन किया जाता है? तो राइट आंसर क्या होगा? उपयुक्त सभी प्रकार के रेशम का उत्पादन उत्तराखंड में किया जाता है, मलबरी, टसर और मूँगा का। निम्नलिखित में से उत्तराखंड का कौन सा जिला चाय के लिए, चाय के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो राइट आंसर इसका होगा कुमाऊं का नैनीताल जिला चाय के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, बद्रीनाथ मंदिर उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है? राइट आंसर सभी को पता होगा, चमोली जिले में स्थित है और केदारनाथ रुद्रप्रयाग में, गंगोत्री यमुनोत्री उत्तरकाशी में स्थित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, वशिष्ठ गुफा उत्तराखंड के किस शहर में स्थित है? वशिष्ठ गुफा कहाँ है? टिहरी में स्थित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, निम्न में से किसे गंगोत्री यमुनोत्री का प्रवेश द्वार कहा जाता है? तो गंगोत्री यमुनोत्री का प्रवेश द्वार कहा जाता है मसूरी को।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड के तीन जिलों में विस्तृत है? राइट आंसर इसका होगा राजाजी राष्ट्रीय उद्यान, जिसका कि मुख्यालय देहरादून में है और यह तीन जिलों में विस्तृत है, पौड़ी गढ़वाल, हरिद्वार और देहरादून में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, उत्तराखंड के कौन से मेले काली और गोरी नदियों के संगम पर लगते हैं? तो फ्रेंड्स, काली और गोरी नदियों का संगम जो होता है जौलजीवी में होता है, जो कि पिथौरागढ़ में है और यहाँ पर जौलजीवी मेला भी लगता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, तगड़ी शरीर के किस अंग का आभूषण होता है? तो तगड़ी जो होता है शरीर के कमर का आभूषण होता है, जो कि कमर पे पहना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, लामण किस प्रकार का गीत है? तो लामण एक प्रकार का प्रणय गीत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, काफल पाखो एवं नंदिनी गीत के रचनाकार कौन है? राइट आंसर इसका होगा चंद्र कुंवर बर्तवाल इसके रचनाकार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी यहाँ पर रिपीट हो गया है, काली और गोरी नदियों के संगम पर मेला जौलजीवी मेला लगता है पिथौरागढ़ में। भाटा साटा किस प्रकार का गीत है? तो यह एक प्रकार का मनोरंजनात्मक गीत है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, निम्नलिखित में से म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट कौन सा है? म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट जो है, ये क्वेश्चन आपका पुलिस कांस्टेबल परीक्षा 2016 में भी आया हुआ था और इसका राइट आंसर होगा हुड़का, ठीक है। हुड़का जो है एक प्रकार का म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट है उत्तराखंड का। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, उत्तराखंड में निम्न में कौन सा आभूषण हाथ में पहना जाता है? तो फ्रेंड्स, मुंदरी जो है हाथ में पहने जाने वाला एक आभूषण है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, वर्ष 2011 के अनुसार उत्तराखंड के किस शहर की आबादी सबसे कम है? तो राइट यहाँ पर आंसर जो होगा ये होगा देहरा आपका बागेश्वर, जो कि नौ हजार उनासी इसकी आबादी है 2011 के अनुसार, और यहाँ पर शहर की आबादी पूछी गई है। और फ्रेंड्स यहाँ पर जो रुद्रप्रयाग की आबादी है वो होगी 9,925। तो इतनी है रुद्रप्रयाग की आबादी। तो इस हिसाब से जो है बागेश्वर की शहरी आबादी सबसे कम होगी, फिर रुद्रप्रयाग की, फिर उत्तरकाशी की, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आंसर दिया हुआ है कि इसकी जो राइट आंसर होगा वो रुद्रप्रयाग होगा, यह आंसर दिया गया है। तो क्या यह डेटा सही है? क्योंकि मेरे पास जो डेटा है उसमें बागेश्वर की जो शहरी आबादी है इन चारों में से सबसे कम है। तो फ्रेंड्स इसको आप कमेंट में बताना कि इसका राइट आंसर क्या होगा, रुद्रप्रयाग या फिर बागेश्वर। देखिए यहाँ पे रुद्रप्रयाग जो है राइट आंसर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, वर्ष 2011 के अनुसार जनसंख्या में नैनीताल का कौन सा स्थान है? तो फ्रेंड्स आपको सर्वाधिक जनसंख्या वाले जिले प्लस न्यूनतम जनसंख्या वाले पाँच जिले इनको याद रखना होता है। तो जो सर्वाधिक जनसंख्या होती है वह है सबसे पहली जो है हरिद्वार की है, ये मैं आपको 2011 का बता रही हूँ। हरिद्वार की पहली होती है, फिर देहरादून की है, फिर आपकी आती है ऊधम सिंह नगर की, ऊधम सिंह नगर की तीसरे नंबर पे आती है, फिर चौथे नंबर पे नैनीताल आता है और पाँचवें नंबर पे पौड़ी गढ़वाल आता है।
ये है आपका सबसे अधिक जनपद वाले पाँच राज्य, जिसमें कि सबसे पहले सबसे अधिक हरिद्वार की है, दूसरी देहरादून की, उधम सिंह नगर की, नैनीताल की और पौड़ी गढ़वाल की। अब हमसे पूछा है कि नैनीताल कौन से नंबर पे आएगा तो नैनीताल आपका आएगा चौथे नंबर पे। राइट आंसर आपका यहाँ पे चौथा हो जाएगा। और अगर इसी तरह आपसे न्यूनतम जनसंख्या का जिला पूछा होता तो वह भी आपको पाँच याद रखने हैं। रुद्रप्रयाग आपका पहला जिला है जिसमें सबसे कम आबादी है, फिर है चंपावत, फिर है बागेश्वर, फिर है उत्तरकाशी और फिर है चमोली। ठीक है, तो ये है आपके सबसे कम आबादी वाले पाँच जिले। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सेवन, उत्तराखंड में निम्न में से किस जनजाति की जनसंख्या सर्वाधिक है? यहाँ पर पूरे उत्तराखंड का पूछा है तो राइट आंसर थारू होगा। लेकिन अगर यदि आपसे पूछा जाता कि गढ़वाल की जो सबसे अधिक आबादी जो है जनजाति, आबादी जनजाति है, वह होगी आपकी जौनसारी, क्योंकि गढ़वाल की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी होती है? जौनसारी जनजाति। और अगर आपसे उत्तराखंड या फिर कुमाऊं मंडल की पूछेंगे तब राइट आंसर होगा थारू जनजाति। ठीक है, और जो बोक्सा जनजाति है वो उधम सिंह नगर और नैनीताल जिले में सबसे अधिक पाई जाती है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूचित जनजाति उत्तराखंड राज्य में नहीं पाई जाती? भोटिया भी पाई जाती है जो कि पिथौरागढ़ चमोली में पाई जाती है, जौनसारी आपकी देहरादून में पाई जाती है चकराता में, और बुक्सा उधम सिंह नगर के काशीपुर, रुद्रपुर और बाजपुर जिले में, में पाई जाती है, शहर में पाई जाती है। तो यहाँ पर उपयुक्त सभी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, उत्तराखंड विधानसभा के लिए अनुसूचित जनजाति के लिए कितनी सीटें आरक्षित हैं? फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए कि उत्तराखंड की विधानसभा में सत्तर सीटें हैं, जिसमें से कि पंद्रह सीटें आरक्षित हैं। पंद्रह में से जो तेरह सीटें हैं वो एससी के लिए है, यानी कि अनुसूचित जाति के लिए है। उनमें से जो दो सीटें हैं वो एसटी के लिए हैं, यानी कि अनुसूचित जनजाति के लिए है। तो हमसे यहाँ पर जनजाति का पूछा है तो राइट आंसर क्या होगा? दो। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा है कि निम्नलिखित में से उत्तराखंड का सबसे लंबा तीन सौ छिहत्तर किलोमीटर राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? राइट आंसर होगा N H fifty eight. Next question है फोर्टी वन, देहरादून में स्थित वाडिया संस्थान का संबंध किससे है? इसका राइट आंसर होगा भू विज्ञान से ये संबंधित है। रक्षा कृषि शोध संस्थान उत्तराखंड के किस शहर में स्थित है? राइट आंसर इसका होगा अल्मोड़ा में यह स्थित है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, सुमित्रानंदन पंत निम्न में से किस रूप में विख्यात हैं? आप सभी को पता होगा ये छायावादी कवि के रूप में विख्यात हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को ढोल सागर के ज्ञाता के रूप में जाना जाता है? तो राइट आंसर इसका जो होगा वो है उत्तम दास को ढोल सागर का ज्ञाता के रूप में जाना जाता है उत्तराखंड में। निम्न में से किस व्यक्ति के प्रयासों से 1977 में टिहरी के अंजनी में श्री भुवनेश्वरी महिला आश्रम की स्थापना की गई? तो यह क्वेश्चन का आंसर मैं बार बार बता चुकी हूँ, यह है स्वामी मनमंथन।
अब है नेक्स्ट क्वेश्चन 46 एक किग्रा में कितने मुट्ठी होती हैं? तो एक केजी में कितनी मुट्ठी होती हैं? सोलह मुट्ठी। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए, सोलह मुट्ठी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड के चकराता में सैनिक छावनी की स्थापना कब हुई? अठारह सौ छियासी, छियासठ में इसकी स्थापना हुई। क्वेश्चन नंबर 48 है 1994 में राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार से निम्न में से सम्मानित किया गया था। राइट आंसर इसका होगा चंद्रप्रभा ऐतवाल को राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार के रूप में सम्मानित किया गया था, जो कि एक प्रकार की पर्वतारोही हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है, निम्नलिखित में गलत युग्म का चयन करना है। गलत युग्म का चयन करते हैं, चंद्रप्रभा ऐतवाल जो है पर्वतारोही हैं, ठीक है, इन्हें साहसिक सम्मान से पुरस्कृत किया गया था। उन्मुक्त चंद जो है क्रिकेट से संबंधित है, एकता बिष्ट भी क्रिकेट से संबंधित है। बछेंद्री पाल जो है यहाँ पर निशानेबाजी से संबंधित नहीं है, तो यहाँ पर ये रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि बछेंद्री पाल पर्वतारोही हैं। ऑप्शन डी आपका राइट है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है, निम्न में से उत्तराखंड दृष्टिहीन क्रिकेट टीम के कप्तान कौन है? तो राइट आंसर आपका ऑप्शन ए ही है, आशीष सिंह नेगी। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आपके 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट उत्तराखंड जीके के प्रश्न कंप्लीट होते हैं। इसी तरह से जरूरत है आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में आए हुए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने की, प्लस करंट अफेयर करने की और साथ ही साथ अपना रिवीजन करने की, क्योंकि आप जितना ज़्यादा रिवीजन करोगे, जितनी ज़्यादा करंट अफेयर देखोगे आज के दिनों में, तो आपके एग्जाम काफ़ी अच्छे जाएंगे। क्योंकि अभी परीक्षाओं का अंतिम दिन चल रहा है, मतलब अंतिम दिनों की ये घड़ी है जिसमें आपके एग्जाम आने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखिए, जिससे कि आपको परीक्षाओं में बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। इसी तरह की और वीडियो मैं आपके लिए लाते रहूँगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।